Hello friend, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग मस्त होंगे, व्यस्त होंगे, साथ ही अपने एग्जाम की तैयारी बड़े अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं टॉप साइंस के क्वेश्चन जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आज के वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो अपना आंसर कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताएंगे। Thermopile, solar cell, dynamos, mini nuclear reactor. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सोलर सेल। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, मानव शरीर में भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ सर्वाधिक होता है? इस क्वेश्चन में ऑप्शन है आपके पास लीवर, स्टोमैच, बड़ी आंत, छोटी आंत। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी छोटी आंत में। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ स्थित है? तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। ए ऑप्शन है हैदराबाद, बी ऑप्शन है बेंगलुरु, सी ऑप्शन है मैसूर, डी ऑप्शन है देहरादून। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी हैदराबाद। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, किस विलयन का पीएच सेवन से कम होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। N O H, F E C L three, N A C L, इनमें से कोई नहीं। बहुत खूब, जिन लोगों ने इसका आंसर दिया है ऑप्शन नंबर बी यानी F E C L three, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, इसरो की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी उन्नीस सौ उनसत्तर में। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, गैंग क्या होता है? ए ऑप्शन है एक प्रकार का खनिज, बी ऑप्शन है पृथ्वी से उत्पादित खनिज अयस्कों में अशुद्धियाँ, और सी ऑप्शन है एक प्रकार का प्राणी, और डी ऑप्शन है एक प्रकार की वनस्पति। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी या पृथ्वी से उत्पादित खनिज अयस्कों में अशुद्धि। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है, एटीन कैरेट स्वर्ण में शुद्ध स्वर्ण का अनुपात होता है। ए ऑप्शन है सिक्सटी परसेंट, बी ऑप्शन है सिक्सटी फाइव परसेंट, सी ऑप्शन है सेवेंटी फाइव परसेंट, डी ऑप्शन है एटी परसेंट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी सेवेंटी फाइव परसेंट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, एक साधारण सूक्ष्मदर्शी होता है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। ए ऑप्शन है आपके पास कम फोकस वाला उत्तल लेंस, बी ऑप्शन है लंबे फोकस वाला उत्तल लेंस, सी ऑप्शन है आपके पास कम फोकस वाला अवतल लेंस, डी ऑप्शन है लंबे फोकस वाला अवतल लेंस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कम फोकस वाला उत्तल लेंस। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका है। तो इस क्वेश्चन का आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आंसर बताएंगे। जिन लोगों ने इसका आंसर दे रखा है ऑप्शन नंबर ए यानी तंत्रिका तंत्र, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को स्टार मार्क लगा के रखिए। वह ऊतक जो द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है। ए ऑप्शन है कैम्बियम, बी ऑप्शन है कॉर्टेक्स, सी ऑप्शन है जाइलम, डी ऑप्शन है फ्लोएम।
तो बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दे रखा है कैम्बियम, ये भी आपके एग्जाम में काफ़ी बार आया हुआ क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क लगा के रखिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले आप सभी से मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर अभी तक भी आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। कौन सा विटामिन ज़्यादातर खट्टे फल स्ट्रॉबेरी में पाया जाता है? ए ऑप्शन है vitamin A, B option vitamin B, C option है vitamin D, D option vitamin C. बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दिया है विटामिन सी, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है फाउंटेन पेन किस नियम पर काम करता है? ए ऑप्शन है गति की क्रिया, बी ऑप्शन है अपवर्तन की क्रिया, सी ऑप्शन है कोशिकी क्रिया और डी ऑप्शन है परिवर्तन क्रिया। बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दे रखा है सी ऑप्शन यानी कोशिकी क्रिया, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है भारतीय मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। ए ऑप्शन है डॉक्टर होमी भाभा को, बी ऑप्शन है डॉक्टर चिदम्बरम को, सी ऑप्शन है आर यू राव को और डी ऑप्शन है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को। बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दिया है D option APJ Abdul Kalam, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है वो है हमारे भारत के मिसाइल मैन। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। Nine upon sixty, one twenty upon eighty, hundred upon one forty, ninety upon one twenty. बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दिया है ऑप्शन नंबर बी, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। ये भी काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क लगा के रखिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। महाद्वीप जहां मानव से संबंधित जीवाश्म सबसे अधिक मिले। ऑप्शन है आपके पास यूरोप, बी ऑप्शन है अफ्रीका, सी ऑप्शन है अमेरिका, डी ऑप्शन है एशिया। बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दे रखा है ऑप्शन नंबर बी, उनका बिल्कुल राइट आंसर है, यानी अफ्रीका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है उत्प्लावन का नियम प्रतिपादित किसने किया? ए ऑप्शन है आपके पास आइजैक न्यूटन, बी ऑप्शन है आर्किमिडीज गैलीलियो और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दिया है आर्किमिडीज, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसे हो जाता है? ए ऑप्शन है बड़ा, बी ऑप्शन है छोटा, सी ऑप्शन है कोई परिवर्तन नहीं, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बहुत खूब जिन लोगों ने इसका आंसर दे रखा है बी ऑप्शन यानी छोटा, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है, पूछा है प्रकाश के किस रंगों का पौधे द्वारा तीव्रता से अवशोषण किया जाता है? ए ऑप्शन है नीला और लाल, बी ऑप्शन है पीला बैगनी, सी ऑप्शन है बैगनी नारंगी, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बहुत खूब ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार आपके एग्जाम में आया हुआ है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन यानी ब्लू और रेड रंग का पौधे द्वारा तीव्रता से अवशोषण किया जाता है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा है निम्नलिखित में से मार्श गैस कौन सी है। ये भी आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन है। तो ए ऑप्शन है C H four, B option है H two S O four, C option है सी ओ टू और डी ऑप्शन है सी टू एस सिक्स। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। बहुत खूब। अब चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले आप सभी से मैं कहना चाहता हूँ, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में हमने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है जिसमें हम सभी वीडियो की आपको पीडीएफ वहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। अगर आप अभी तक भी नहीं हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइए। तो आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट का उदाहरण नहीं है। ए ऑप्शन है माल्टोज, बी ऑप्शन है फ्रुक्टोज, डी ऑप्शन है हमारे, सी ऑप्शन है ग्लाइकोजन और डी ऑप्शन है ग्लाइसिन। बहुत खूब, जिन लोगों ने इसका आंसर दे रखा है ग्लाइसिन, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। साथ ही आप कमेंट करके बताइए कि आपने 20 में से कितने क्वेश्चन किए हैं, 18 प्लस मारे हैं या नहीं मारे हैं।